हे गाइस, मैं Shubham आप सभी लोगों का अपने चैनल HiFi Educator में स्वागत करता हूं। तो आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज का टॉपिक है Agriculture Physics, जिसमें हम आज के टॉपिक्स पढ़ाएंगे आप लोगों को पृष्ठ तनाव एवं केशिकत्व। तो आप तैयार हो जाइए और वीडियो को पूरा तरह से देखिएगा, वीडियो को स्किप मत करिएगा क्योंकि यहाँ पे आपको मिलेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके UPCATET, BHU, ICAR और जेट एग्रीकल्चर के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं। सो स्टूडेंट, पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि एक ही पदार्थ के अणुओं के मध्य लगने वाले आकर्षण बल को क्या कहते हैं। तो आपको बता दूं, एक ही पदार्थ के मध्य लगने वाले आकर्षण बल को क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं ससंजन बल। क्या कहते हैं? ससंजन बल कहते हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि गैसों में ससंजन बल का मान कितना होता है। तो आपको बता दूं, गैसों में जो ससंजन बल का मान होता है वो नग्न होता है, ये हमेशा नोट करिएगा। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि दो भिन्न पदार्थों के अणुओं के बीच लगने वाले आकर्षण बल को क्या कहते हैं। तो अभी हमने ससंजन बल के बारे में बताया, अब ये आसंजन बल का एक डिफिनीशन है जिसमें पूछा जाता है कि दो भिन्न पदार्थों के अणुओं के बीच लगने वाले आकर्षण बल को क्या कहते हैं, तो उसे कहते हैं आसंजन बल कहते हैं। क्या कहते हैं? आसंजन बल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि किस बल के कारण एक वस्तु दूसरे से चिपकती है। ध्यान दीजिएगा, जब ए जब एक वस्तु दूसरे वस्तु से चिपकती है तो एक बल लगता है और उस बल को क्या कहते हैं, तो उस बल को हमेशा ध्यान दीजिएगा आसंजन बल कहते हैं और उसी के द्वारा एक दूसरे से वस्तु चिपकती है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि पृष्ठ तनाव का एसआई मात्रक क्या है। तो आपको बता दूं, पृष्ठ तनाव का एसआई मात्रक जो होता है वो होता है न्यूटन पर मीटर होता है। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और आपको बताते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम आ गए। यहाँ पूछा जाता है कि द्रव के पृष्ठ के क्षेत्रफल में एकांक वृद्धि करने के लिए किया गया कार्य किसके बराबर होता है। तो आपको बता दूं, द्रव के पृष्ठ तनाव के बराबर होता है। किसके बराबर? द्रव के पृष्ठ तनाव के बराबर होता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि द्रव का ताप बढ़ाने पर पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो जब भी द्रव का ताप बढ़ाएंगे तो पृष्ठ तनाव क्या होगा, कम होता जाता है या कम हो जाता है।
अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और आपको बताते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि द्रव का ताप क्रांतिक ताप तक बढ़ाने पर पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो द्रव का ताप क्रांतिक ताप तक बढ़ाने पर जो पृष्ठ तनाव पर प्रभाव पड़ता है वह यह प्रभाव पड़ता है कि पृष्ठ तनाव शून्य हो जाता है। क्या होता है? पृष्ठ तनाव शून्य हो जाता है। वही नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि जल की बूंद किसके कारण गोल होती है? जल की बूंद किसके कारण गोल होती है? तो आपको बता दूं पृष्ठ तनाव के कारण क्या होती है कि जल की बूंद क्या होती है, गोल होती है। अगर बरसात में आप देखेंगे कि बारिश जब भी होती है तो पानी गिरता है तो कभी-कभी बूंद क्या होती है, गोल होती चली जाती हैं और नीचे गिरती हैं आकाश से। और रही वही उन्हीं के बारे में पूछा जा रहा है। और रही बात अगर अपने हाथ से पानी को गिराते हैं तो वो भी गोल बन के गिरती है नीचे, तो किसके कारण बनती है? तो वो होती है पृष्ठ तनाव के कारण ही गोल होती है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और आपको बताते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि पानी के ऊपर तेल क्यों तैरता है। ये बहुत ही आम और सिंपल क्वेश्चन है, ये सबसे ज़्यादा पेपर्स में पूछे जाते हैं कि बताइए कि पानी के ऊपर पानी के ऊपर तेल क्यों तैरता है। तो पानी के ऊपर तेल इसलिए तैरता है कि तेल का पृष्ठ तनाव पानी से कम होता है। तेल का पृष्ठ तनाव जो होता है वो पानी से कम होता है। अगर तेल का पृष्ठ तनाव पानी के बराबर रहेगा तो दोनों एक घुल मिल जाएंगी, लेकिन जो तेल का पृष्ठ तनाव होता है वो पानी से कम होता है, इसलिए वह ऊपरी सतह पे तैरती रहती है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते पूछा जाता है कि लोहे की सुई पानी की सतह पर क्यों तैरती है। तो लोहे की सुई जो पानी की सतह पर तैरती है वो इसलिए तैरती है क्योंकि पृष्ठ तनाव के कारण वो लोहे की सुई जो होती है वो तैरती है, वो अपना आयतन भी ले लेती है। खासकर ये होता है कि वो अपना आयतन पूरी तरह से एडजस्ट कर लेती है, जिसके वजह से भी तैरती है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि एक ऐसी खोखली नली जिसकी त्रिज्या बहुत कम तथा एक समान होती है क्या कहलाती है? तो आपको बता दूं केसी, केस नली कहलाती है। क्या कहलाती है? केस नली कहलाती है। पूछा गया एक ऐसी खोखली नली जिसकी त्रिज्या बहुत कम तथा एक समान होती है क्या कहलाती है? तो वो कहलाती है केस नली। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और आपको बताते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम आ गए हैं। यहाँ पूछा जाता है कि केस नली में द्रव के ऊपर चढ़ने या नीचे उतरने की घटना को क्या कहते हैं। मतलब कि द्रव जब ऊपर केस नली में चढ़ता है और फिर नीचे उतरता है तो उस घटना को क्या कहते हैं? तो उस घटना को ध्यान दीजिएगा केशिकत्व कहते हैं। क्या कहते हैं? केशिकत्व कहते हैं। वही नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि किस सीमा तक द्रव केस नली में चढ़ता है या उतरता है, यह किस पर निर्भर करता है? तो आपको बता दूं यह जो निर्भर करता है वह केस नली की त्रिज्या पर निर्भर करता है। किस पर निर्भर करता है? केस नली की त्रिज्या पर निर्भर करता है।
वही नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि सामान्यतः जो द्रव कांच को भिगोता है उसकी केश नली में क्या स्थिति होती है? तो सामान्यतः जो द्रव कांच को भिगोता है उसकी केश नली में जो स्थिति होती है वह यह होती है कि द्रव केश नली में ऊपर चढ़ जाता है। द्रव क्या होता है? केश नली में ऊपर चढ़ जाता है। ध्यान दीजिएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि जो द्रव कांच को नहीं भिगोता उसकी केश नली में क्या स्थिति होती है? तो जो द्रव कांच को नहीं भिगोता उसमें यह स्थिति होती है कि द्रव केश नली में नीचे उतर जाता है, जिसके कारण वह कांच को भिगो नहीं पाता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि लालटेन या लैंप की बत्ती, लालटेन या लैंप की बत्ती में किस कारण तेल ऊपर चढ़ता है? तो ध्यान दीजिएगा, लालटेन और लैंप की में जो बत्ती लगी रहती थी उस धीरे धीरे तेल ऊपर चढ़ता था और हम लोग जलाते थे पहले तो वो जलता भी था। तो किसके कारण होता था वो एक उस पर भी एक वैज्ञानिक रीज़न है, वो ये है कि केशिकत्व के कारण वो ऊपर चढ़ता था। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि पेड़ पौधे की शाखाओं, तनों एवं पत्तियों तक जल और आवश्यक लवण किस क्रिया के द्वारा पहुंचते हैं? वही सेम वही है आंसर जैसे लालटेन में था, केशिकत्व के कारण ही होता है। किसके कारण? केशिकत्व के कारण ही ऐसा होता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि साबुन, डिटर्जेंट आदि जल की किस क्रिया को कम कर देते हैं जिससे वे मैल में गहराई तक जाकर कपड़ों को साफ करते हैं? तो वो क्या करते हैं कि जल के पृष्ठ तनाव को कम कर देते हैं जिससे वो गहराई तक जाकर मैल को आसानी से साफ कर पाते हैं। वही नेक्स्ट क्वेश्चन पे पूछा जाता है कि साबुन के घोल के बुलबुले बड़े क्यों बनते हैं? तो साबुन के घोल के बुलबुले बड़े इसलिए बनते हैं क्योंकि जल में साबुन घोलने पर उसका पृष्ठ तनाव कम हो जाता है, इसलिए बुलबुले बड़े बनते हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं और यहाँ पूछा जाता है कि बताइए कि पानी पर मच्छरों के लार्वा तैरते रहते हैं, परंतु पानी में मिट्टी का तेल छिड़क देने पर पानी का क्या कम हो जाता है जिससे लार्वा पानी में डूबकर मर जाते हैं? तो क्या कम हो जाता है? पृष्ठ तनाव कम हो जाता है, जिसके कारण वो डूब के मर जाते हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि गर्म सूप स्वादिष्ट क्यों लगता है? तो गर्म सूप स्वादिष्ट इसलिए लगता है क्योंकि गर्म द्रव का पृष्ठ तनाव कम होने के कारण गर्म सूप अधिक स्वादिष्ट होता है। सो गाइस, हमने आज आपको बहुत ही ज़्यादा Physics के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए, जिसका जो टॉपिक था पृष्ठ तनाव एवं केशिकत्व, जो कि सबसे ज़्यादा पेपर्स में पूछे जाने वाले क्वेश्चन रहते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक्स जरूर कर दीजिएगा, और अगर हो सके तो शेयर करिएगा। तो चलिए गाइस, फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।